Hi guys, welcome to my channel. आज हम पढ़ेंगे डिजीज़ कॉज्ड बाय हेलमिन्थीज। जो भी हेलमिन्थ्स होते हैं उनके द्वारा जो डिजीज़ होती हैं उनकी स्टडी करेंगे। Ascariasis, जो Ascariasis डिजीज़ है ये मोस्टली चाइल्ड्स में होती है। Name of pathogen round worm Ascaris. Symptoms क्या क्या होते हैं? फीवर, लैक ऑफ ब्लड यानी रक्त की मात्रा कम हो जाती है, WBC muscular pain, barrier of intestine and eosinophilia, ये इसके सिम्टम्स होते हैं। इफेक्टेड ऑर्गन क्या होता है? किडनी, स्पाइनल कॉर्ड, मेरुरज्जु, ब्रेन एंड मसल्स, ये सब इफेक्टेड ऑर्गन होते हैं। फिर सेकंड आता है enterobiasis. Name of pathogen Enterobius vermicularis, ये इसका पैथोजन होता है जिसके द्वारा ये डिजीज़ होती है। सिम्टम्स क्या क्या हैं? इचिंग सराउंडेड एनस, एनस होता है उसके चारों तरफ इचिंग स्टार्ट हो जाती है यानी खुजली स्टार्ट हो जाती है। लॉस ऑफ एपेटाइट, जो पेशेंट होता है उसको भूख नहीं लगती है। नो स्लीप, नींद नहीं आती। एंड वेजिने-, वेजिनिटिस डिजीज़, जिसके अंदर वेजाइना में इन्फेक्शन होता है यानी इचिंग एंड इरिटेशन की प्रॉब्लम हो जाती है फीमेल्स में। तो ये इसके सिम्टम्स हैं। इसके बाद में इसका इफेक्टेड ऑर्गन है एनस एंड रेक्टम। फिर आता है ड्रैक-, dracunculosis, ये डिजीज़ है, इसका पैथोजन होता है dracunculosis और affected organ in subcutaneous tissue, जो सब, सबक्यूटेनियस टिश्यूज होते हैं उनके अंदर ये फैलता है। सिम्टम्स क्या क्या हैं? Swelling and pain in skin, skin के ऊपर स्वेलिंग और दर्द होता है, स्वेलिंग आ जाती है एंड पेन होता है। ट्रीटमेंट क्या होता है? ऑपरेशन। ये जो वॉर्म्स होते हैं इनको सिर्फ ऑपरेशन के द्वारा ही, अ, अलग किया जा सकता है बॉडी से। Taeniasis, name of pathogen species of tapeworm, जो भी फीताकृमि होते हैं उनकी जो, जो भी स्पीसीज होती हैं वो इसका पैथोजन होता है। सिम्टम्स क्या हैं? Pain in stomach, excessive hunger, मतलब कि अधिक, अ, जो भूख होती है उससे भी ज़्यादा भूख लगती है पेशेंट को। नॉर्मली इंसान जितना खाता है उससे भी ज़्यादा भूख लगती है। इफेक्टिव ऑर्गन नर्वस सिस्टम, तो ये टीनियासिस डिजीज़ है।
मैंने आपको चार डिजीज़ बताई हैं जो कि helminths द्वारा होती हैं। Ascariasis, entrobiasis और dracunculosis और फोर्थ है टीनियासिस। I hope आपको समझ में आया होगा। अगर वीडियो अच्छा लगे तो लाइक ज़रूर कीजिए। Thank you.